हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। ये वीडियो खास है और ये वीडियो खास है CA Inter स्टूडेंट्स के लिए, और यहाँ पर मैं बात करने वाला हूँ कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटिंग वाले पेपर की, जो कि अब ग्रुप टू में चला गया है, पेपर नंबर है चार। तो कुल मिलाकर मैं बात कर रहा हूँ CA inter costing paper as per new syllabus, और इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ फास्ट ट्रैक बैच की। मेरे पास काफी टाइम से इंक्वायरी आती है स्टूडेंट्स की कि सर फास्ट ट्रैक बैच या फिर आपका एग्जाम ओरिएंटेड बैच कब लॉन्च करोगे। तो फाइनली लॉन्च होने जा रहा है मेरा फास्ट ट्रैक बैच। इस फास्ट ट्रैक बैच के अंदर थर्टी लेक्चर्स होंगे और एक लेक्चर ऑन एन एवरेज लगभग तीन घंटे का होगा। तो फास्ट ट्रैक बैच के अंदर क्या क्या मिलेगा आपको? आपको मिलेंगी तीन तरह की किताबें। पहली किताब मिलेगी आपको कॉन्सेप्ट बुक, और इस कॉन्सेप्ट बुक के अंदर मैंने हर चैप्टर के हर कॉन्सेप्ट को बहुत ही ईजी फॉर्मेट में प्रेजेंट करके आपको दिया है। और क्लास के अंदर जब मैं कॉन्सेप्ट करवाऊंगा तो कॉन्सेप्ट बुक से करवाऊंगा ताकि आपको लिखना ना पड़े। तो कॉन्सेप्ट आपको लिखने नहीं पड़ेंगे, कॉन्सेप्ट आपको रिटर्न फॉर्मेट के अंदर ऑलरेडी बुक में दूंगा मैं आपको। दूसरी मिलेगी आपको प्रैक्टिस बुक। प्रैक्टिस बुक के अंदर आपका जो आईसीएआई का स्टडी मैट है वो हंड्रेड परसेंट कवर्ड है। कितना परसेंट? Hundred percent. और यहां पर जितने भी क्वेश्चंस हैं उन सबको दिया मैंने विद सॉल्यूशन। और सॉल्यूशन कौन से वाले? सॉल्यूशन आईसीएआई के नहीं है, सॉल्यूशन उस फॉर्मेट के हिसाब से है जिस फॉर्मेट के हिसाब से मैंने क्लास में आपको सिखाया है। ठीक है, तो यहां पर आपका पूरा स्टडी मैट कवर है आईसीएआई का, और जो कॉन्सेप्ट बुक है वहां पर आपके हंड्रेड परसेंट कॉन्सेप्ट कवर हैं। और फास्ट ट्रैक वाले बैच के अंदर भी मैंने हंड्रेड परसेंट कॉन्सेप्ट कवर करवाए हैं। जो कॉन्सेप्ट आपके आईसीएआई के स्टडी मैट में है उस कॉन्सेप्ट को मैंने आपके फास्ट ट्रैक वाले बैच में कवर करवाया है। तो आपके कॉन्सेप्ट भी हंड्रेड परसेंट कवर्ड हैं as per study mat of ICAI. Okay, इसके बाद थर्ड बुक मिलेगी आपको थ्योरी बुक। और थ्योरी बुक जो मैं आपको देने जा रहा हूं, ये थ्योरी बुक आपकी एग्जाम ओरिएंटेड है, ये क्वेश्चन आंसर की फॉर्म में है और आपको आंसर मिलेंगे पॉइंट वाइज। कहने का मतलब एग्जाम में कितना लिखना है, एग्जाम में कैसे लिखना है, उसी फॉर्मेट के अंदर पूरी की पूरी बुक मिलने वाली है आपको। तो आपको तीन बुक मिलेंगी फास्ट ट्रैक बैच के अंदर। और जो आपका एमसीक्यू है ना, वो भी यहाँ पे कवर्ड है आपकी प्रैक्टिस बुक के अंदर। तो आपका as per new syllabus hundred percent coverage है यहाँ पर। जो फास्ट ट्रैक बैच हम लॉन्च करने जा रहे हैं ये एप्लीकेबल है for May and November 2024, fully applicable है। इसका आपको डेली डाउनलोड लिंक मिलेगा पंद्रह जनवरी से पंद्रह फरवरी तक। थर्टी लेक्चर्स हैं, तो स्टार्ट कब करेंगे? पंद्रह जनवरी, और खत्म कब होने वाला है? पंद्रह फरवरी। सबसे खास बात, ये बैच किन के लिए सुटेबल नहीं है, तो ध्यान देना, अगर आप फर्स्ट टाइम कॉस्टिंग पेपर पढ़ने जा रहे हो तो आपके लिए सुटेबल नहीं है, आपको लेना चाहिए मेरा Regular Batch. और अगर आप पहले पढ़ चुके हो किसी और सर से या सेल्फ स्टडी कर चुके हो तो आपको लेना चाहिए फास्ट ट्रैक बैच, आपका रिवीजन अच्छे से हो जाएगा। और खास बात यहाँ पर क्या है कि मैंने कॉन्सेप्ट हंड्रेड परसेंट कवर करवाए हैं, तो आपको हर कॉन्सेप्ट के बारे में लॉजिकली जानने को मिलेगा <coughs> और उसकी ट्रिक भी जानने को मिलेगी।
फास्ट ट्रैक में बेस्ट पार्ट क्या है मेरे हिसाब से, देखो बेस्ट पार्ट जो मेरे हिसाब से फास्ट ट्रैक का है, जो मैंने रिकॉर्ड करूंगा 15 जनवरी से, सबसे बड़ी बात है कि मेरे मेरे कॉस्टिंग पेपर को पढ़ाने के अंदर बहुत सारी ट्रिक्स का यूज करता हूं मैं, बहुत सारी टेक्निक्स का मैं यूज करता हूं, तो वो सारी ट्रिक्स सारी टेक्निक्स मैंने फास्ट ट्रैक में भी कवर की है। एग्जाम्पल देता हूं मैं, जैसे चैप्टर का नाम है रिकंसिलेशन, तो वहां पर है टू स्टेप अप्रोच, जिससे मैं पूरे चैप्टर को बहुत ईजी में कन्वर्ट कर देता हूं। पहले थी डीसीपी अप्रोच, अब डीसीपी अप्रोच कैंसिल हो गई, अब आ गई टू स्टेप अप्रोच। अगला चैप्टर है मेरा स्टैंडर्ड कॉस्टिंग, यहां पर होती है मेरी बॉक्स अप्रोच। अगला चैप्टर है मेरा integrated and non integrated accounts, यहां पर होती है रेड लाइट अप्रोच। तो कुल मिलाकर जो भी ट्रिक्स एंड टेक्निक्स मैं रेगुलर वाले बच्चों को सिखाता हूं, वो ट्रिक्स एंड टेक्निक्स मैंने यहां पर भी सिखाई है। दोनों में डिफरेंस बस इतना है, रेगुलर मतलब 60 लेक्चर और फास्ट ट्रैक मतलब मतलब 30 लेक्चर्स। थोड़ी सी कम प्रैक्टिस होगी यहां पर, कॉन्सेप्ट 100% कवर है। लेकिन रेगुलर में क्या है, 100% कॉन्सेप्ट, ज्यादा प्रैक्टिस। फास्ट ट्रैक में क्या है, 100% कॉन्सेप्ट, लेस प्रैक्टिस। जो क्वेश्चन मैं आपको होमवर्क के रूप में दे रहा हूं और प्लस जो क्वेश्चन मैं क्लास में करवाऊंगा वो क्वेश्चन के दोनों को सॉल्यूशन मैंने आपको ऑलरेडी प्रैक्टिस बुक में दूंगा। तो ये कहानी है फास्ट ट्रैक बैच की। तो ये फास्ट ट्रैक बैच के लिए एडमिशन चालू हो चुके हैं, तो आप प्री बुकिंग कर सकते हैं। तो और उम्मीद करता हूं कि फास्ट ट्रैक बैच करने के बाद आपकी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी और हाई लेवल पर हो जाएगी। आपको पता पड़ेगा किस तरीके से ट्रिक्स का इस्तेमाल करके कॉस्टिंग पेपर को ईजीएस्ट चैप्टर या ईजीएस्ट पेपर के अंदर कन्वर्ट किया जा सकता है। Thank you and best of luck.